Hello friends, welcome to EXAMTak. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने प्याजे का सिद्धांत लेकर के आया हूँ। हाँ फ्रेंड्स, प्याजे का सिद्धांत लेकर आया हूँ। इसमें दस नंबर पक्के रहेंगे आपके। संपूर्ण निचोड़ ज़बरदस्त तरीके के साथ आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया, तो आपके किसी भी पेपर में दस नंबर पक्के हो जाते हैं। जीन प्याजे महोदय से हर एक बार शिक्षक भर्ती में हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों को शेयर कीजिए। चलते हैं फ्रेंड्स, प्याजे का सिद्धांत जो कि आपके सामने है। सर्वाधिक पूछा जाने वाला चैप्टर फ्रेंड्स, हमेशा पूछा जाने वाला, तो संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ। सबसे पहले फ्रेंड्स आएगा कि संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ कितनी होती हैं। तो फ्रेंड्स इसमें यह है कि संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं में प्याजे ने क्या दिया है, संज्ञानात्मक पक्ष पर अध्ययन किया है सबसे पहले, और क्या और क्या किया, अपने ही बच्चों पर प्रयोग किया फ्रेंड्स। इसके बाद अवस्था का सिद्धांत भी इनने दिया है और संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इनने दिया है। चार प्रकार से इनने संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को बताया है। और फ्रेंड्स क्या है आगे, संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं हैं। जैसे कि संवेदी गामक अवस्था जीरो से दो वर्ष की, संवेदी गामक अवस्था जीरो से दो वर्ष की, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष की, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष की, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह से चौदह वर्ष या पंद्रह वर्ष की। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, संवेदी गामक अवस्था, जैसा कि नाम से स्पष्ट हो जाता है कि संवेदी गामक मतलब संवेदनाओं के माध्यम से, अपनी इंद्रियों के माध्यम से व्यक्त किया जाना ही संवेदी गामक अवस्था कहलाता है, जिसमें बच्चा मुख से कुछ भी आवाज़ नहीं निकालता है, अपनी इंद्रियों के माध्यम से आवाज़ निक-, निकालता है, वो संवेदी गामक अवस्था कहलाती है। अब जिसमें बच्चा थोड़ा बहुत चलने लगता है और आप अपने काम यहाँ से वहाँ करने लगता है तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। उसके बाद आता फ्रेंड्स मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। जब क्या होता है, बच्चा अपने सामने जो चीज़ें रहती हैं प्रत्यक्ष रूप से देखता है और उनके बारे में विस्तार से वर्णन कर सकता है, तो ये मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। इसके बाद फ्रेंड्स औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जिस, जिसमें बच्चा अमूर्त चिंतन करता है, जैसे भविष्य की चीज़ों के बारे में सोचता है, तो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर।
अब देखिए, संवेदी गामक अवस्था जीरो से दो वर्ष की होती है। यह जन्म से जीरो से दो वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक जो भी कार्य करता है, इस अवस्था में जो भी कार्य करता है वह अपनी इंद्रियों के माध्यम से करता है, जैसे आँख, नाक, कान, त्वचा, नाक क्रिया रहती, पकड़ना, खेलना, लिखना आदि। और नेक्स्ट फ्रेंड्स, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। हाँ फ्रेंड्स, यह दो से सात वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक पड़ोसी बच्चों के साथ खेल खेलता है। बालक शब्दों का प्रयोग, प्रतीकों का प्रयोग करता है, प्रतीकात्मक खेल खेलता है। खिलौनों की आयु इसी अवस्था को कहा जाता है। अब देखिए, खेलने की आयु बाल्यावस्था कहलाती फ्रेंड्स, खेलने की आयु बाल्यावस्था कहलाती, लेकिन खिलौनों की आयु पूर्व बाल्यावस्था कहलाती है। ये शब्द ध्यान से देखिएगा, खिलौनों की आयु पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है, खेल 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 की आयु बाल्यावस्था को कहा जाता है। इस दौरान भाषा का विकास प्रारंभ हो जाता है, मतलब भाषा के विकास की शुरुआत होती है फ्रेंड्स, यहाँ से प्रारंभ होता है। चलते हैं नेक्स्ट पर, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इस यह सात वर्ष से ग्यारह वर्ष की अवस्था होती फ्रेंड्स। इस अवस्था में बालक का चिंतन और तर्क करना शुरू कर देता है। इस अवस्था में बालक दिन, समय, तारीख, समय, महीना आदि बताने योग्य हो जाता है। इस अवस्था में बालक सही अनुपात का अंतर, आकार, भ्रम, क्रम आदि को समझने लगता है। मूर्त चिंतन का प्रारंभ कर देता है, मतलब यहाँ पर मूर्त चिंतन का फ्रेंड्स प्रारंभ करता है, ना कि शुरुआत लास्ट करता है। चलते नेक्स्ट पर। अब औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, यह 11 से 14 या 15 वर्ष की होती है। इस अवस्था में किशोर मूर्ति के देखिए औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, इसमें 11 से 14 वर्ष आगे की अवस्था रहती है फ्रेंड्स। इस अवस्था में किशोर मूर्ति के साथ, मूर्त के साथ साथ अमूर्त चिंतन करने योग्य भी हो जाता है, यानी स्मरण, स्मरण, मनन आदि करता रहता है। अब कार्य को करना, समझना, यानी कार्य में अंतर करना, ये सब समझने लगता है। इसलिए इसे तार्किक चिंतन की अवस्था फ्रेंड्स, इसे तार्किक चिंतन की अवस्था भी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था को माना जाता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जैसा कि देखिए जीन प्याजे के बारे में अब मैं बताने जा रहा हूँ। जीन प्याजे क्या थे? स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। ये चीज़ आपको याद रखनी है। इस विकास का प्रतिपादन, इस विकास का प्रतिपादन इन्होंने किया था। किसने? संज्ञानात्मक विकास का प्रतिपादन। इन्होंने अपने बच्चों के आस आस पड़ोस के बच्चों का संज्ञा ज्ञान संज्ञान ज्ञानात्मक मानसिक विकास का अध्ययन किया।
इस सिद्धांत को विकासात्मक सिद्धांत या अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है फ्रेंड्स। इसको विकासात्मक सिद्धांत या अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है। प्याजे का मानना है कि जैसे जैसे बच्चों में जैविक परिपक्वता आती है वैसे वैसे वस्तुओं के बारे में भी अपना दिमाग और कॉन्सेप्ट बना लेते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पर। अब डेफिनेशन है, बच्चे, अब देखिए, बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता होते हैं और नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। अब फ्रेंड्स आ गया अनुकूलन। फ्रेंड्स कॉन्सेप्ट अनुकूलन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना ही अनुकूलन कहलाता है। वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना ही अनुकूलन कहलाता है। अब फ्रेंड्स अनुकूलन दो प्रकार का होता है, एक रहता है आत्मसातीकरण या समावेशन। आत्मसातीकरण या समावेशन। फ्रेंड्स इसमें क्या होता है, वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना अनुकूलन कहलाता है। इसको समावेशीकरण कहते हैं, आत्मसातीकरण भी कहते हैं। पूर्व ज्ञान के साथ नए ज्ञान को जोड़ना आत्मसातीकरण कहलाता है और इसी को समावेशन भी कहते हैं फ्रेंड्स। समावेशन इसी को कहा जाता है, समावेशन और आत्मसातीकरण। पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना यानी एसिमिलेशन। यहाँ पर आप शॉर्ट ट्रिक के साथ याद कर सकते हैं, एसिमिलेशन यानी सम, सम यानी जोड़ना। जैसे पहले एक किसी ने देखा कि काला कुत्ता होता है, तो जैसे ही उसने वाइट कुत्ता देखा तो आश्चर्यचकित हो गया और वो बोल नहीं पा रहा था। फिर बाद में उसने देखा, किसी ने उसको बताया कि वाइट भी कुत्ता होता है, तो अब उसके मन में जानकारी प्रदान हो गई कि काला भी कुत्ता होता है और वाइट भी कुत्ता होता है। चलते नेक्स्ट पर, समायोजन। अब देखिए समायोजन, एकोमोडेशन, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके वातावरण के साथ तालमेल बिठाना समायोजन कहलाता है। जैसे कि <clears throat> डिफरेंस पैदा करना, ये समायोजन कहलाता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, कैसा बनेगा, साम्य धारणा। बच्चे, इसके द्वारा बच्चा आत्मसातीकरण और समायोजन की क्रियाओं में संतुलन कायम करता है। अब स्कीम्स और स्कीमा, किसी काम को करने में अलग-अलग तरीके से, जब बच्चे को भूख लगती है तो वह रोता है, उसे पता है रोने से दूध मिलेगा, ये स्कीम्स कहलाती है। स्कीमा क्या है, शरीर के द्वारा की जाने वाली क्रियाएं, एक्टिविटी जो माइंड से जुड़ी रहती है। जैसे छोटा बच्चा बॉल पकड़ता है, चूसता है, ये स्कीमा कहलाता है।
अब प्याजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ जो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, संवेदी पेशी अवस्था, सेंसोमोटर स्टेज को ज़ीरो से दो वर्ष कहा जाता है। इस अवस्था में बच्चा अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखता है। जैसे देखिए, ज्ञानेंद्रियाँ आँख, कान, नाक, मुँह, अंगुली, इसके माध्यम से सीखता है। अब आ गया फ्रेंड्स वस्तु स्थायित्व। वस्तु स्थायित्व क्या कहलाता है? इसमें इसमें क्या है, चीज़ें बनी रहती हैं, चीज़ें दिखाई नहीं देती और चीज़ें वहीं पर बनी रहती हैं, ये वस्तु स्थायित्व कहा जाता है। इसको इंग्लिश में ऑब्जेक्ट परमानेंस कहा जाता है। यानी बच्चा अपनी चीज़ों को देख नहीं, मतलब देख नहीं सकता, लेकिन चीज़ें वहाँ पर बनी रहती हैं। अब इसके बाद आता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। और वस्तु स्थायित्व किसमें आता है फ्रेंड्स? तो संवेदी प्रेरक अवस्था में आता है। इसके बाद पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यह क्रिया करने में से पहले अवस्था में बच्चा आ, सामने आने वाली चीज़ों को देख पाएगा, समझ पाएगा, लेकिन कोई क्रिया नहीं कर पाएगा। जीववाद, जीववाद फ्रेंड्स इसी में आता है जब बच्चा शरीर सजीव और निर्जीव वस्तुओं में अंतर नहीं कर पाता है, ये जीववाद कहलाता है। अहम केंद्रित, जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, जब बच्चा यह सोचना शुरू कर देता है कि वह जो कर रहा है, सोच रहा है, वह सब ठीक है, वह मतलब बच्चा यहाँ पर किसी दूसरे की बात बिल्कुल भी नहीं मानता है, जो वो कर रहा वही सारी चीज़ें एकदम सच हैं। अपलटावीपन, इसमें बच्चा वस्तुओं, संख्याओं, समस्याओं आदि को उलटना पलटना नहीं सीखता है, सीधे नॉर्मल चीज़ करना जानता है, ये अपलटावीपन कहलाता है। मुद्रा स्फीत स्फूर्ति, अब इसमें कॉन्सेप्ट क्लियर रहते फ्रेंड्स बच्चा के, लेकिन वो चीज़ों को उलट पलट नहीं पाता है। केंद्रीकरण, जब बच्चा किसी वस्तु की सारी विशेषताओं को छोड़कर केवल एक ही विशेषता पर ध्यान देता है, वो केंद्रीकरण कहलाता है, केवल एक बार ही ध्यान देगा। अब मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, फ्रेंड्स बच्चा सामने रखी हुई चीज को देखकर कुछ कर सकता है। इस अवस्था में अपलटावी, जीवभार, मुद्राभार आदि आगमनात्मक तर्क इसी को कहा जाता है। जब बच्चा उदाहरण के रूप में आधारित होकर तर्क करने लगता है। चलते हैं नेक्स्ट पर, जैसे पेड़ जरूरी है यह नहीं, हमारे लिए ऑक्सीजन देता है। तो फ्रेंड्स यही थे जीन प्याजे के बारे में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी टाइप के वीडियो के लिए, क्योंकि चैनल में प्रतिदिन तैयारी करवाई जा रही है। जब तक मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।